हेलो दोस्तों, मैं गीता गोयल Bagdi kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं आपके लिए नाश्ते की रेसिपी लेकर आई हूँ। तो आज का जो नाश्ता ना खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, एकदम क्रिस्पी बनेगा, ऊपर से अंदर से एकदम सॉफ्ट और चटपटा रहेगा। तो ये वाला नाश्ते में ना तो हमें मैदा चाहिए, ना गेहूँ का आटा चाहिए, ना चावल का आटा चाहिए, और फिर भी हमारा नाश्ता बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाएगा। तो ये वाला स्नैक्स है ना आप ना कम तेल में बना के तैयार कर लोगे और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा। तो दोस्तों आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल पे नए हैं और वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन का बटन है उसे ज़रूर दबाएँ ताकि मेरी आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे, इसके अंदर एक कटोरी भर के पानी डालेंगे। तो आप कोई कप या कटोरी सेट कर लीजिए, उससे आपको एक कटोरी जितना पानी लेना है। इसके अंदर थोड़ी सी हम डाल देंगे कुटी हुई लाल मिर्च, इससे बहुत ही अच्छा दिखता है ये नाश्ता। और साथ में हम यहाँ पे डाल देंगे टेस्ट के अनुसार नमक, तो आधी चम्मच जितना हम नमक डालेंगे। और अब हम क्या करेंगे, पानी में अच्छा सा उबाल आने देंगे। तो दो छोटे चम्मच के करीब हम इसमें तेल डाल देंगे। तो तेल आप कोई सा भी सरसों का या रिफाइंड ले सकते हो। तो जब पानी में उबाल आ जाएगा तो इसमें एक कटोरी भर के हम सूजी डाल देंगे। तो गैस को एक बार हम बंद कर देंगे या फिर बिल्कुल ही धीमी कर देंगे, क्योंकि सूजी है जो पानी में डालते ही पानी को सोख लेगी। अब हम क्या करेंगे, फटाफट से इसको मिक्स करेंगे। तो ये काम थोड़ा जल्दी में करना है ताकि इसमें कोई गुठली ना बने और साथ में अच्छे से ये मिक्स हो जाए और अच्छे से पक जाए। तो अब हम क्या करेंगे, इसको धीमी आंच पे बस इसे अच्छे से पका लेंगे। तो लगभग एक से डेढ़ मिनट लगेंगे, ये इस तरीके का डो फॉर्म में आ जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे, इसे ढक के और गैस बंद करके रख देंगे इसे चार से पाँच मिनट के लिए, ताकि अच्छे से है जो सूजी पक जाए। तो इसके लिए चटपटा सा मसाला बनाएंगे। तो कढ़ाई में एक चम्मच जितना हम तेल डालेंगे। तेल गर्म होने के बाद में यहाँ पे मैंने थोड़ी सी कुटी हुई सौंफ और जीरा डाल दिया है, थोड़ी सी मैंने यहाँ पे राई डाल दी है। तो ये सब क्रैकल होने के बाद में यहाँ पे ग्रेट की हुई अदरक और थोड़ी सी हम यहाँ पे लहसुन डाल देंगे। इनको भी हल्का सा पका लेंगे। तो लहसुन को हम ज़्यादा नहीं पकाएंगे, नहीं तो इसमें कड़वा टेस्ट आने लग जाता है। तो ये सब पकने के बाद में यहाँ पे एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे और एक मीडियम साइज़ का मैंने प्याज लिया जिसे बारीक काट लिया। तो ये सब डाल देंगे और अब हम क्या करेंगे, बस प्याज को हल्के गुलाबी होने तक पका लेंगे। तो आंच को हम मीडियम में रखेंगे और प्याज थोड़े से सॉफ्ट हो जाएंगे तो यहाँ पे एक बारीक कटा हुआ टमाटर डाल देंगे और टमाटर को भी हल्के से बस पकने देंगे। तो बस टमाटर अच्छे से पक जाए तो इसके लिए हम यहाँ पे नमक डाल देंगे और साथ में यहाँ पे कलर के लिए थोड़ी सी हल्दी पाउडर डालेंगे। इसी के साथ में लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। तो इसे चटपटा फ्लेवर देने के लिए आधी चम्मच जितना हम चाट मसाला डालेंगे। ये सब डाल के अच्छे से हम इसको मिक्स कर देंगे और अच्छे से मसालों को पका लेंगे। तो टमाटर अच्छे से बस गल जाए, अच्छे से पक जाए, इतने तक हमें इसे पकाना है।
तो मसाला जब अच्छे से पक जाएगा तो इसमें हमने यहाँ पे तीन मीडियम साइज़ के मैंने आलू लिए, जिसे उबाल के अच्छे से छील के इस तरीके से तोड़ लिया है। तो आपको कद्दूकस करके नहीं, इस तरीके से हाथों से तोड़ के डालना है। अब हम क्या करेंगे, इसे मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो आलू के जो बड़े पीस है उसे चम्मच से इस तरीके से हम तोड़ लेंगे। अब उबली हुई यहाँ पे मटर डाल देंगे। तो मटर को मैंने पहले ही अच्छे से पका लिया है। अगर आपके पास पकी हुई मटर नहीं है तो आप प्याज, टमाटर, हरी मिर्च भुने उसी वक्त मटर को भी अच्छे से पका लीजिए। खूब सारा हरा धनिया डाल देंगे, अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो इस तरीके से मसाला बनाएँगे ना आलू मटर का तो बहुत ही ज़्यादा चटपटा बनेगा। तो अब हम इसमें डाल देंगे लास्ट में एक नींबू का रस। तो नींबू के रस को मैंने कटोरी में पहले ही निकाल लिया, इसके बीज हटा दिए हैं और अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब इसे हल्का सा ठंडा होने देंगे। गैस को मैंने बंद कर दिया है। तो सूजी भी हमारी भाप में अच्छे से पक चुकी है। तो इस तरीके से ढक के रख देते हैं। तो थोड़ी बहुत जो सूजी में कसर होती है तो अच्छे से पक जाती है। तो अब हम हाथों के इस तरीके से तेल लगाएँगे, हाथों को चिकना कर लेंगे और इस तरीके से डो को थोड़ी देर के लिए गूंथ लेंगे। तो डो को इस तरीके से एक से डेढ़ मिनट तक गूंथेंगे ताकि अच्छे से ये चिकना डो बनकर रेडी हो जाए। तो हाथों से मसलते हुए अच्छे से हम इसको गूंथ लेंगे। एक बार हाथों की चिपकेगा फिर ये अच्छे से सेट हो जाएगा। तो आटा भी गूंथ के अच्छे से तैयार है। ये हमारी स्टफिंग भी हल्की सी ठंडी हो गई। तब इस तरीके से थोड़ा थोड़ा पोषण लेके इसकी बॉल बना लेंगे। आप चाहे तो बॉल बना सकते हो या चम्मच से ऐसे ही भर सकते हो। तो जैसे आपको अच्छा लगे वैसे कर सकते हो। तो इस तरीके से आपको बॉल बना के पहले ही रख लेनी है या फिर टिक्कियाँ बनाने लगे तभी आप चम्मच से उसके अंदर ये मिश्रण भर के और इसे पैक कर सकते हो। बहुत ही आसानी से हो जाता है। तो जैसे आपको अच्छा लगे वैसे कर सकते हो। तो अब हम क्या करेंगे, हाथों को अच्छे से धो लिया मैंने। इस तरीके से थोड़ा सा पोषण उठाएँगे। तो जिस तरीके से हम रोटी बनाते हैं ना, बस उसी तरीके से ले लेंगे। एक अच्छा सा पेड़ा बना लेंगे और इसे अच्छे से है जो फैला लेंगे। तो जिस तरीके से हम रोटी बनाते हैं ना, बस उसी तरीके से इसको अच्छे से फैला लेंगे। तो जैसे हम पराठा, भरवा पराठा वगैरह बनाते हैं ना, या फिर कचौरी बनाते हैं, तो उसी तरीके से हमें इसके अंदर है जो मिश्रण भरना है। तो चम्मच से इस तरीके से उठाएँगे, एकदम सेंटर में रख देंगे। तो जैसे जितना आप मसाला भरना चाहते हैं ना, उतना ही आप इसमें भर सकते हो। तो अंगूठों से मसालों को अच्छे से दबा लेंगे और किनारों को इस तरीके से उठाते हुए ऊपर से अच्छे से पैक कर देंगे। तो जैसे भरमा पराठा बनाते हैं ना, बस उसी तरीके से हमें इसे बनाना है। तो ये सूजी से है तो कोई दिक्कत नहीं होगी, बहुत ही आसानी से कवर हो जाएगा मसाला। तो अगर आपसे मसाला ज़्यादा भर जाए और कम पड़ रही है सूजी का डो तो आप ऊपर से भी लगा सकते हो, ये आसानी से चिपक जाता है। तो इस तरीके से गोल गोल बना लेंगे, पहले अच्छे से घुमाते हुए फिर इस तरीके से थोड़ा सा चपटा कर देंगे। तो जिस तरीके से हम आलू टिक्की बनाते हैं ना, बस उसी तरीके से हम बना रहे हैं। आप चाहे तो गोल भी रख सकते हो। तो सारी बस इस तरीके से बनाते जाएँगे और इसे रखते जाएँगे।
तो फिर से हम एक पेड़ा बना लेंगे। इस तरीके से अच्छे से है जो इसे चपटा कर लेंगे, एक गोल इस तरीके से बना के बोल रख लेंगे। अंगूठों से दबाते हुए और साइड में किनारे उठाते हुए इस तरीके से पहले चिपका लेंगे। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी मेहनत और मेरी रेसिपी थोड़ी बहुत भी अच्छी लगती है तो आप सब मेरा सपोर्ट करें और मुझे सपोर्ट करने के लिए आप अपने Bagdi kitchen को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो इस तरीके से हम टिक्की बना लेंगे। तो अगर मेहमान आने वाले हैं तो इस तरीके से बना के रख दीजिए और आप इसे दो तीन दिन बाद भी फ्राई कर सकते हो या फिर आप इसे भाप में भी पका सकते हो। तब हम यहाँ पे कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई के अंदर थोड़ा सा तेल डालेंगे। तो बहुत ही कम तेल में ये एकदम क्रिस्पी हो जाते हैं क्योंकि सूजी हमारी अच्छे से पकी हुई है, मसाला भी अच्छे से पका हुआ है। तो जब तेल हमारा मीडियम गर्म हो जाएगा तो इस तरीके से हम जितनी हमारी कढ़ाई में ये टिक्कियाँ आ जाए उतनी हम रख लेंगे। आप चाहे तो तवे पे भी इसे है जो थोड़ा थोड़ा क्रिस्पी कर सकते हो कम तेल में भी। तो इस तरीके से करेंगे ना, हम आज मीडियम रखेंगे, मीडियम तेल में इसे हम फ्राई करेंगे तो एक तो ये फटेंगे नहीं और साथ में ये बहुत ही कम तेल सोखेंगे। तो एक से डेढ़ मिनट के बाद में हम इसे पलट देंगे, आंच को भी मीडियम ही रखेंगे। तो तेज़ बिल्कुल ही नहीं रखेंगे, नहीं तो ये जल जाएँगे और अगर कम रखेंगे तो ये तेल को ज़्यादा सोखेंगे और साथ में ये फटने का भी चांस रहता है। तो बस इसी तरीके से अल्ट पलट करते हुए हम अच्छे से पका लेंगे। तो अच्छा गोल्डन कलर आ जाए और एकदम क्रिस्पी हो जाए, इतने तक हम इसे पकाएँगे। तो लगभग दो से तीन मिनट लग जाते हैं इसे दोनों तरफ से पकाने में। तो दो तीन मिनट के बाद में जब अच्छे से ये पक जाए तो इन्हें हम बाहर निकाल लेंगे। तो देख सकते हो कितना मस्त गोल्डन कलर आया है। तो बस इसी तरीके से बाकी बची हुई टिक्कियाँ भी हम तेल में डाल के अच्छे से इसे अल्ट पलट करते हुए बस पका लेंगे। तो सारी टिक्कियाँ हम बना के फिर दिखाते हैं। तो ये लीजिए हमारा टेम्पटिंग सा क्रिस्पी करारा बिल्कुल सॉफ्ट सा हमारा चटपटा नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। तो इसकी आवाज़ सुनाती हूँ कि कितना क्रिस्पी बना ये। तो देखा आपने कितना ज़्यादा ये क्रिस्पी है। एक कट करके दिखाती हूँ अंदर से आपको इसको। तो बहुत ही आसानी से ये कट भी हो जाता है। ये देखिए हमारी चटपटी फिलिंग के साथ हमारा नाश्ता बनकर तैयार है। तो आप भी इस तरीके से एक बार ज़रूर बना के खाइए, बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो अगर आपको ये रेसिपी थोड़ी बहुत भी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें। पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।